हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। This is Munaza. Microsoft Excel की एडवांस लेवल की वीडियो में आपको वेलकम करती हूँ। जैसे कि Microsoft Excel की वीडियोस में मैं आपको रिपोर्ट्स जनरेट करना सिखा रही हूँ। मैंने एक पहले भी MIS report जनरेट की थी विद इन अ पिवट टेबल। आज मैं करूँगी MIS report Excel में बट यूजिंग SUMIFS Formula। ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो वीडियो को लाजमी से फुल वॉच कीजिएगा। सिचुएशन कुछ ऐसी होगी कि मेरे पास डेटा है, ठीक है, ये वाला मेरे पास डेटा है। इसी डेटा को लेके मैंने बहुत से मल्टीपल वेज में आपको करके दिखाया, पिवट टेबल किया और भी बहुत कुछ जनरेट करके दिखाया था, ठीक है। आपको पिवट टेबल वाली मेरी वीडियो नहीं देखी जिसमें मैंने पिवट टेबल के जरिए MIS report जनरेट की थी, तो उसको जाके लाजमी से वॉच कीजिएगा आप लोग। अब क्या सिचुएशन है, मैंने इस डेटा को लेके, ये देखिए मेरे पास कितना ज़्यादा डेटा है, मैंने एक रिपोर्ट जनरेट करनी है, ठीक है। अब ये शीट टू पे आपके सामने यहाँ पे कंट्री आ गई, जो मेरे पास डिफरेंट प्रोविंस हैं वो आगे मैंने डुप्लीकेट रिमूव किया। इसी तरह ये मंथ सारे मैंने लेके उनका डुप्लीकेट रिमूव किया। फिर मैंने यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाई जिसमें मेरे पास सारे प्रोविंस के नेम आ रहे हैं और जो मेरे पास ईयर्स हैं, जिस तरह 2019 से 20 है और मेरे पास यहाँ पे आ रहा है 20 से 21, ठीक है। मैंने कंपेयर करने हैं डेथ रेट कि 2019 से 2020 में डेथ किस सूबे में ज़्यादा हुई और 2020 से 2021 में किस सूबे में डेथ ज़्यादा हुई। मैंने एक कंपैरिजन रिपोर्ट जनरेट करनी है। मैं डिस्क्रिप्शन में इस फाइल का भी लिंक दे दूंगी प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, ताकि आप प्रैक्टिस करना चाहें तो आप इजीली कर लें। अब मैंने लगाना है SUMIFS Formula, जो कि मैं यहाँ पे लगाऊंगी। बहुत ध्यान से इसे देखना, बहुत यूजफुल रहेगा आपके लिए। अगर ये चीज़ें, ये जो मैंने पहले ही डेटा यहाँ पे इंसर्ट किया हुआ इसकी आपको समझ नहीं आई तो मैंने MIS report जो पिवट टेबल के लिए बनाई थी उसमें भी कुछ इसी टाइप का डेटा था, सारा मैंने आपको करके दिखाया था। वो वीडियो नहीं देखी तो मैं ऊपर आई बटन में यहाँ कहीं पे आपको उसका लिंक दे दूंगी, उसको जाके वॉच कर लीजिएगा, वो भी आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो रहेगी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे लगाऊंगी SUMIFS का formula equals to SUMIFS। SUMIFS का फार्मूला आपको पता है कि हमारे पास जब मल्टीपल क्राइटेरिया हो यानी मल्टीपल कंडीशंस हो, हम उस टाइप यूज करते हैं। तो ये मैंने SUMIFS लिखा, पेरेंथेसिस ओपन किया। अब मैं मुझसे मांग रहे हैं सम रेंज, तो मैं शीट वन पे आऊंगी, ठीक है। क्या मैंने कंपेयर करना था, डेथ रेट निकालनी है, तो मैं डेथ रेट को यहाँ से कर लूंगी सिलेक्ट, ये ऊपर आ गया, मैं इसको कर दूंगी एफ फोर कीबोर्ड से दबा के लॉक, ठीक है। एफ फोर दबा के इसको लॉक करना ज़रूरी इसलिए है ताकि जब मैं ड्रैग करूं अपना डेटा बाकी सेल्स में तो ये मेरा लॉक रहे, डेटा जो है उसमें कोई गड़बड़ ना आ जाए। इसी तरह से अब मैंने डेथ रेट ले लिया, ठीक है। अब मैंने मंथ्स के अकॉर्डिंग करना था तो इसलिए मैं यहाँ से इसको क्राइटेरिया रेंज वन में इसके मंथ्स नेम ले लूंगी और इसको भी एफ फोर दबा के लॉक कर दूंगी और कॉमा डाल दूंगी।
ठीक है, ये दो चीजें हो गई। अब मैं शीट टू पे आती हूँ। ठीक है, शीट टू पे आके यहाँ से अब मैंने ये इधर क्या करना है, मैंने यहाँ पे जनवरी लेना है। ठीक है, जनवरी मैंने लिया और एफ फोर से इसको मैंने कर दिया लॉक। अब क्या है, ये मेरे पास सारे मंथ्स का डेटा आना है। ठीक है, और मैंने यहाँ पे जो है रो को कर देना है लॉक, ताकि जब मैं अपना डेटा आगे को ड्रैग करके फॉर्मूला को लेके जाऊँ तो वो इजीली चला जाए, किसी मेरे जगह पे किसी डेटा में कोई गलती ना हो जाए, इजीली मेरा डेटा लॉक रहे जहाँ से लॉक किया हुआ है। यहाँ पे मैं रो को लॉक करूंगी ताकि बाकी जो इसके कॉलम वाइज है मैं इसको आसानी से मूव कर सकूं। तो रो को लॉक करने के लिए मैं क्या करूंगी, मेरे पास दो डॉलर के साइन है, ये जो फर्स्ट वाला डॉलर का साइन है मैं इसे कर दूंगी रिमूव, ई डॉलर टू को मैं रहने दूंगी। ठीक हो गया। फिर मैंने यहाँ पे कॉमा डाला। अब मुझसे मांग रहे हैं क्राइटेरिया रेंज टू। देखिए SumIFS का फॉर्मूला मेरे पास मल्टीपल क्राइटेरियाज आ रहे हैं, तो क्राइटेरिया रेंज टू क्या होगी, मंथ्स हो गए, ये एक तरफ से मेरे पास यहाँ पे आ गया। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूंगी, मैं यहाँ पे आऊंगी शीट वन पे और मैं यहाँ पे लूंगी ईयर। ठीक है, जो जितने भी मेरे पास ये ईयर है मैंने इसको सारे को किया सिलेक्ट, एफ फोर से मैंने इसको किया लॉक, कॉमा लगाया तो ये मेरे पास ईयर का आ गया। अब मेरे मुझसे मांग रहे क्राइटेरिया रेंज टू, तो मैंने ये यहाँ से ईयर सेलेक्ट किया। जिस तरह पहले यहाँ से मैंने मंथ्स के नेम लिए थे और वहां पे जाके फिर शीट टू पे जाके मैंने मंथ का नेम लिया था, क्योंकि ऑब्वियसली जो मैंने क्राइटेरिया रेंज दिया फिर उसका क्राइटेरिया भी तो देना है। अब यहाँ से मैंने ईयर सेलेक्ट किया, उसको लॉक किया, तो शीट टू पे आके मैं यहाँ से इस वाले ईयर को करूंगी सिलेक्ट। ठीक है, इसको सिलेक्ट करके एफ फोर दबा के मैंने कर दिया लॉक, इसको मैंने लॉक किया। तो अब मैं यहाँ से जो है कॉलम को कर दूंगी लॉक। तो कॉलम को लॉक करने के लिए जो मेरे पास ये वाला डॉलर का साइन आ रहा है मैं इसको रिमूव करूंगी। पहले आपके सामने रो को जब लॉक किया था तो उसमें जो है शुरू वाला रिमूव हुआ था, इसमें कॉलम को कर रहे हैं तो मिड वाला जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मैंने डाला कॉमा। अब मुझसे मेरा क्या मांग रहे हैं, क्राइटेरिया रेंज थ्री, कॉमा डाल के मैं यहाँ पे आई और यहाँ से मैंने कंट्री को किया सिलेक्ट, इसको भी मैं कर दूंगी एफ फोर दबा के लॉक, कंट्री होगी सिलेक्ट, कॉमा डाला। तो यहाँ पे फिर मैं आती हूँ, ये जो मेरे पास कंट्री का मैंने ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट की थी मैं उससे लूंगी, ये मैंने लिया और इसको भी मैं एफ फोर दबा के कर दूंगी लॉक और फिर पेरेंथेसिस क्लोज और एंटर कर दूंगी। तो ये देखिए मेरे पास इस तरह से जनवरी का रिकॉर्ड आ चुका हुआ है। अब मैं इसको इस तरह से करती हूँ, एक सेकेंड, ये सारे जितने भी मेरे पास मंथ्स आ रहे हैं उन सब मैं लेके जाऊंगी दिसंबर तक। ठीक है, तो ये इस तरह से हो गया। अब यहाँ पे आप देखिए, क्योंकि मैंने कुछ रोज और कॉलम फिक्स की थी तो उसका फायदा ये हुआ। अब ये मैं यहाँ से इसको ड्रॉप डाउन किया, अब यहाँ से मैं इसको उस साइड पे ड्रैग करूंगी।
ये देखिए फार्मूला मेरे पास सही से आ रहा है। मैं यहाँ से इसको ड्रैग कर लेती हूँ, तो ये मेरे पास इस तरह से ड्रैग हो गया। ये देखें इस तरह से। अब मैं ज़रा यहाँ पे रिकॉर्ड चेंज करके देख लेती हूँ, तो ये देखें, ये देखें। अब मुझे एक और काम करना है, मुझे इनका ओवरऑल सम ले लेना है, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, इधर मैं लगा देती हूँ सम का फार्मूला, सम इक्वल्स टू पहले ये वाला लिया, सॉरी मैंने फार्मूला ही गलत डाल दिया, पहले इक्वल्स टू डलता है, ये देखें equals to sum parenthesis open, फिर ये किया कॉलन डाला, तो इन्होंने देखे खुद ही मुझे वो दे दिया। मैं इस वाली जो है ये वाला जो मैंने सेलेक्ट किया था सेल, इसको मैं एफ फोर दबा के कर दूंगी लॉक, यहाँ पे आई और एंटर किया। अब इधर भी इसको मैं उसी तरह से ड्रैग करके मूव कर लूँगी और फिर मैं इस पे बनाऊंगी, आपको लाइन चार्ट बना के इस पे दिखाऊंगी। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, इसको लाजमी से फुल वॉच कीजिएगा, आपके लिए बहुत यूज़फुल साबित होगी अगर आप Excel में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो। सेम प्रोसेस यहाँ पे भी अप्लाई करूंगी, equals to sum parenthesis open, ये लिया मैंने, कॉलन दबाया, इस वाले सेल को मैंने कर दिया लॉक, एफ फोर दबाते हैं और फिर लॉक होता है और मैं यहाँ पे आके एंटर करके इस तरह से कर दूंगी। अब इसको भी इसी तरह से कर लेते हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास इस तरह से मेरे पास ओवरऑल सम होके आ चुका हुआ है। अब मैं क्या करूंगी, इस सारे को कर लूंगी सिलेक्ट, सिलेक्ट हो गया। इधर आई इंसर्ट पे गई मैं, इंसर्ट पे आके यहाँ पे मैं लाइन चार्ट ले लेती हूँ, या आप जो भी लेना चाहें आप ले लें। ये मेरे पास लाइन चार्ट आ रहा है, जो भी आप लेना चाहते हैं, ये वाला, ये वाला ले लेती हूँ, ठीक है। तो ये इस तरह से मेरे पास आ गया। मैं आपको यहाँ से ज़रा दिखा भी देती हूँ, ये देखें कंपैरिजन कर रहा है। बाकी आप इसको यहाँ पे भी लेके आना चाहते हैं तो आप बेशक ले आएँ। वो किस तरह से होता है मैं आपको बता चुकी हूँ उस बारे में भी एक दफ़ा उसी वीडियो में, उसको लाजमी से जाके वॉच कीजिए। इधर मैं लिख देती हूँ, एक सेकेंड।
इंसर्ट में गई, यहाँ से मैंने टेक्स्ट बॉक्स लिया, टेक्स्ट बॉक्स मैंने यहाँ पे इंसर्ट किया, इसमें लिख देती हूँ कंट्री। अब यहाँ पे मैंने इक्वल्स टू का साइन डाला और ये जो मेरे पास आ रहा था ड्रॉप डाउन लिस्ट, इसको मैंने किया सेलेक्ट और कर दिया एंटर। तो ये देखिए पंजाब का हो गया। बाकी आप इस तरह से डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आपकी मर्ज़ी। ये जस्ट आपको बताने के लिए था कि आप इस तरह से चाहें तो भी कर सकते हैं। इसके साइज़ को मैं बड़ा कर देती हूँ। बाकी ये चीज़ें आपने रिमूव करनी हो तो आप कर लें, पर मैं इसको फ़िलहाल नहीं कर रही। ठीक है, तो इस तरीके से आप लोग एक बहुत अच्छी रिपोर्ट जनरेट कर सकते हैं जो कि आपके लिए बहुत यूज़फुल साबित हो सकती है। बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा हो, अक्सर पिवट टेबल में हमें करने में डिफ़िकल्टी होती है, SumIFS का फार्मूला आप अच्छे से सीख लें, अच्छे से समझ लें इससे, तो आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा का कंपैरिजन निकालने के लिए। ये देखिए इस तरह से ये वर्क कर रहा है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर लाजमी से कीजिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए मेरे channel learn and fun with Munaza को वॉच कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.